Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे suppository base के बारे में। तो ये हमारा PART-5 वीडियो लेक्चर है suppository base के ऊपर एंड आज हम सीखेंगे EMULSIFYING BASES and synthetic base के बारे में कि जो हम suppository बना देते हैं तो उसके अंदर जो बेस होता है उसका काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, because suppository जो है वो semi-solid dosage form है और जितने भी semi-solid dosage form है कि लाइक आप क्रीम के बारे में स्टडी करते हैं, अगर आप ऑइंटमेंट की स्टडी करते हैं, तो सभी के बारे में जो आप इम्पोर्टेंट चीज़ कोई देखोगे तो वो है उनके बेस। तो suppository चैप्टर की जो हम डिटेल स्टडी कर रहे हैं तो उसमें जो आज जो सीखने वाले हैं जो base that are EMULSIFYING BASES and synthetic base के बारे में हम समझेंगे डिटेल में और जानेंगे कि उनका यूटिलाइजेशन किस तरह से होता है, उसके बेनिफिट्स क्या होते हैं, एडवांटेज क्या होता है। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being 1 lakh family of PharmaRocks. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, एक्सेस करिए study material, test series, video lecture PharmaRocks के ऐप ऊपर। एंड्रॉयड यूज़र है तो डाउनलोड कर सकते हैं Android application Google Play Store पर से। आईफोन यूज़र है तो डाउनलोड करें ऐप स्टोर पर से, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो suppository के बारे में हमने जो सीखा कि semi-solid dosage form है, बॉडी ओरिफिस के अंदर उनको इंसर्ट किया जाता है, जैसे कि rectum कैविटी है, वजाइनल कैविटी है, urethra, नजल वगैरह के अंदर हम उनको अप्लाई करते हैं और वहाँ पे ही वो बॉडी टेम्परेचर के ऊपर dissolve हो जाते हैं कि बॉडी टेम्परेचर जो हमारा होता है 37 डिग्री सेल्सियस, वो टेम्परेचर पे ही वो मेल्ट हो जाते हैं और अपनी मेडिकेशंस जो है वो वहाँ पे रिलीज करके local as well as systemic effect जो है वो हमें प्रोवाइड करती है। और स्पेशली उनको बनाया जाता है semi-solid dosage form के तौर पे हमारी बॉडी कैविटीज़ के अंदर इंसर्ट करने के लिए कि जितने भी अलग-अलग semi-solid dosage form है उसमें से जो हमारे बॉडी ओरिफिस है या फिर बॉडी कैविटीज़ है उसमें इंसर्ट करने के लिए स्पेशली जो कोई dosage form है तो that are a suppositories. तो उसके हमने टाइप्स भी सीखे कि रेक्टल suppository आती है, वजाइनल की जिसको हम पेसरीज भी कहते हैं, यूरेथ्रल को बोगीज भी कहा जाता है, नजल बोगीज भी होती है एंड ईयर कॉर्न। फिर समझा कि suppository base की जो एक टाइप के एक्सीपेंट है कि कोई भी dosage form जब आपको डिज़ाइन करना है तो उसके अंदर एक ड्रग होती है और दूसरा एक्सीपिएंट। तो suppository base जो है वो एक टाइप के एक्सीपिएंट है कि जो hydrophilic या फिर hydrophobic हो सकते हैं और उनके मेन स्पेशल कैरेक्टर हम देखें तो वो बॉडी टेम्परेचर पे मेल्ट हो जाते हैं, कि बॉडी टेम्परेचर पे या फिर उससे कम टेम्परेचर पे मेल्ट हो जाते हैं। कि जो 37 डिग्री सेल्सियस हमारा बॉडी टेम्परेचर है तो वो टेम्परेचर पे या फिर उससे भी कम टेम्परेचर पे वो हमारे बॉडी कैविटीज़ के अंदर dissolve हो जाएंगे, मेल्ट हो जाएंगे एंड अपने मेडिकेशन को यहाँ पे रिलीज़ करेंगे कि उनके अंदर जो भी हम मेडिसिन मिक्स करते हैं वो मेडिसिन फिर वहाँ पे रिलीज़ हो जाएगी। तो मेन कॉन्सेप्ट ये कि वो बॉडी टेम्परेचर पे जो है वो अच्छे से dissolve हो जाने चाहिए। तो ये सब बेसिस हमने ऑलरेडी स्टडी कर लिए प्रीवियस लेक्चर्स के अंदर कि ग्लिसरोजिलेटिन बेस है, soap glycerin, macrogol, hydrogenated oil, synthetic fat, cocoa butter, ये सभी बेस को हमने अच्छे से समझ लिया। आज का जो टॉपिक है वो है तीसरा कि जो EMULSIFYING BASES या फिर जिसको वाटर डिस्पर्सिबल बेस भी हम कहते हैं, और उसके जो एग्जाम्पल है मासा एस्टेरिनम, WITEPSOL है एंड MASSUPPOL. तो ये बहुत बार अलग अलग एग्जाम्स के अंदर ये तीनों बेसिस पूछे गए कि, कि चाहे एमसीक्यू होते हैं, वाइवा वगैरह होते हैं, थियरी बेस्ड एग्जामिनेशन। तो सिंथेटिक बेस के अंदर जो उनको इंक्लूड किया जाता है, तो यहाँ पे जो बेस यूज़ होते हैं उनको सिंथेटिक बेस कहा जाता है। जैसे आपने प्रीवियस हम देख प्रीवियस जो बेसिस में समझा कि जो कोकोआ बटर है तो कम्प्लीटली नेचुरल ओरिजिन से हमें मिलता है कि जो थियोब्रोमा ऑयल जो है जिसको हम कहते हैं। तो यहाँ पे जो बेस है वो सिंथेटिक बेस है और इसका जो एग्जाम्पल हम देखें तो एक एग्जाम्पल है वो है WITEPSOL है, WITEPSOL H-15 के जिसका मार्केटेड फॉर्मुलेशन यहाँ पे आप देख सकते हैं कि pellet form suppository base Witepsol H-15। फिर, अ, MASSA ESTERIUM करके है एंड MASSUPPOL करके। तो ये अलग-अलग सिंथेटिक बेस जो है वो यूज़ किए जाते हैं suppository को प्रिपेयर करने के लिए। तो ये देखो WITEPSOL H-15, ये भी 500 ग्राम का प्रॉपर एयरटाइट कंटेनर आप देख सकते हैं। सेम लाइक that ये वाला भी 500 ग्राम का जो पैलेट्स फॉर्म में अवेलेबल है WITEPSOL. तो these are a synthetic base and number of proprietary bases of very good quality are available, few of which are describe below. कि जो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये चार जो है वो मेन इंपॉर्टेंट है कि उसके बहुत सारे अलग-अलग मार्केटेड जो है वो फॉर्मुलेशंस आप देख सकेंगे। तो सबसे पहले समझिए WITEPSOL के बारे में। तो WITEPSOL रजिस्टर्ड जो है उसका H-15 करके जो उसका मार्केटेड फॉर्मुलेशन है। तो WITEPSOL क्या है? तो Witepsol is a glycerol ester of vegetable saturated fatty acid, mainly lauric acid, and is derived from coconut and palm kernel oils. अब यहाँ पे समझिए कि WITEPSOL के अंदर क्या है, तो ग्लिसरॉल के एस्टर्स है। ये ग्लिसरॉल के एस्टर कौन से मटेरियल है कि तो वेजिटेबल सैचुरेटेड फैटी एसिड्स, और वो फैटी एसिड्स के अंदर है लॉरिक एसिड, और वो डिराइव किया जाता है कोकोनट या फिर पाम ऑयल में से। तो एक जो है उसके अंदर सैचुरेटेड फैटी एसिड्स है कि जो वेजिटेबल सोर्सेज में से ही डिराइव किया जाता है, and they consist of triglyceride of saturated vegetable acid with varying proportion of partial esters. तो ट्राइग्लिसराइड और एस्टर्स ये दोनों के कॉम्बिनेशन से ये WITEPSOL जो है वो बनाया जाता है। और उसके अंदर जो चेन आप देखें तो C twelve to C eighteen की कार्बन की ट्वेल्व से लेकर एटीन चेन वाला जो पूरा जो स्ट्रक्चर तैयार होता है कि लॉन्ग चेन कंपाउंड्स कह सकते हैं कि यहाँ पे आप उसको देखो तो उसका जो स्टोरेज भी लिखा है कि एटीन से लेकर ट्वेंटी सिक्स डिग्री सेल्सियस पे उसको एयर टाइट कंटेनर के अंदर अच्छे से स्टोर करना होता है। An excipient for prescription compounding कि जो प्रॉपर प्रिस्क्रिप्शन बेस जो अलग-अलग suppositories होती है उनके लिए ये WITEPSOL BASE जो है वो यूज़ किया जाता है। फिर दूसरा जो बेस है कि जिसको SYNTHETIC BASE के अंदर हम कवर करते हैं that is MASSA ESTERIUM. तो this is another range of bases consisting of a mixture of dry, uh, di, tri and monoglycerides of saturated fatty acid with the chain length C eleven to C seventy. मतलब कि यहाँ पे कार्बन के एटलीस्ट ग्यारह से लेकर सत्रह जितने लॉन्ग चेन रहते हैं एंड ये भी ग्लिसराइड्स ही है कि डाइग्लिसराइड्स है, कोई ट्राई है या फिर मोनोग्लिसराइड्स है सैचुरेटेड फैटी एसिड्स के। फिर हम बात करें तीसरा जो SYNTHETIC BASE है that is Massupol. It consist of glyceryl ester, इसके पास भी ग्लिसराइल के एस्टर ही है एंड मेनली लॉरिक एसिड है, to which a small amount of glyceryl monostearate has been added to improve the water absorbing capacity. तो ये जो है वाटर को अच्छे से एब्जॉर्ब करने वाला ये बेस है MASSUPPOL कि ग्लिसराइल का एस्टर है और वो भी लॉरिक एसिड यूजुअली यूज़ किया जाता है एस्टर के अंदर, एंड ग्लिसराइल एस्टर का लॉरिक एसिड और साथ में उसके अंदर ग्लिसराइल मोनोस्टीयरेट भी ऐड किया जाता है to improve the water absorbing capacity. तो यहाँ पे एक मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपके लिए खास पूछा जा सकता है कि which of the following ingredient added to Massupol to improve its water absorbing capacity, कि वाटर एब्जॉर्बिंग कैपेसिटी एनहांस करने के लिए MASSUPPOL की जो SYNTHETIC BASE है suppository के अंदर यूज़ होता है तो उसमें कौन सा इंग्रेडिएंट ऐड किया जाता है, तो उस वक्त आपको याद रखना है ग्लिसराइल मोनोस्टीयरेट को ऐड किया जाता है इसके अंदर to increase its water absorbing capacity.
फिर सबसे इम्पोर्टेंट कि उनके एडवांटेज पूछे जाते हैं एग्जाम के अंद-, एग्जाम के अंदर कि what are the benefits of synthetic bases over cocoa butter, कि कोकोआ बटर के कंपेयर में EMULSIFYING BASES या फिर SYNTHETIC BASES के बेनिफिट्स क्या है, एडवांटेज क्या है। तो सबसे पहला जो एडवांटेज है वो है कि over heating does not alter the physical appearance. कि कोकोआ बटर में हमने देखा कि उसके जो तीन हमें फॉर्म्स मिलते थे कि अल्फा, बीटा एंड गैमा, कि ओवर हीटिंग करोगे तो आप अल्फा एंड गैमा बन सकता है कि जो अनस्टेबल फॉर्म है, और प्रॉपर हीटिंग करोगे तो ही आपको बीटा वाला फॉर्म मिलेगा कि जो स्टेबल है। जबकि यहाँ पे ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है कि आप भले ओवर हीटिंग करते हैं, फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स में आपको कोई चेंज नहीं मिलेगा। तो do not या फिर does not alter the physical characteristics on over heating, ये उसका सबसे पहला बेनिफिट है। They do not stick to the mould, कि जैसे हमने कोकोआ बटर देखा कि कोकोआ बटर क्या करता था, ये जो मोल्ड होता था और ये मोल्ड के जो कैविटीज़ कि उसके अंदर जब आप उसको मेल्ट करके पोर करते हैं कोकोआ बटर को, तो वो क्या होता है वहाँ पे स्टिक होता था। जबकि आप जो EMULSIFYING BASE या फिर SYNTHETIC BASE यूज़ करेंगे तो देयर इज़ नो स्टिकीनेस, कोई भी टाइप का स्टिकीनेस आपको देखने को नहीं मिलेगा because वो वहाँ पे स्टिक नहीं होगे। तो ये एक दूसरा बेनिफिट है SYNTHETIC BASES का ओवर कोकोआ बटर। तीसरा हम उसका बेनिफिट देखें तो they do not require previous lubrication of the mould. अब कोकोआ बटर में हमें पता है कि प्रॉपर अच्छे से लुब्रिकेशन करना पड़ता है मोल्ड का, बट यहाँ पे डू नॉट रिक्वायर, मोल्ड को लुब्रिकेट करने की ज़रूरत ही नहीं है। फिर दे सॉलिडिफाई रैपिडली, तो रैपिडली उनका सॉलिडिफिकेशन हो सकता है, तो ये एक बेनिफिट है compare to the cocoa butter. They are less liable to get rancid, मतलब कि रैंसिडिटी का जो प्रॉब्लम है, ऑक्सीडेशन का जो हम प्रॉब्लम कहते थे कि वो यहाँ पे काफ़ी कम है। They can absorb fairly large amount of aqueous liquid, water absorbing capacity उनके काफ़ी अच्छी है, तो so they absorb the large amount of aqueous liquid, मतलब कि जो एक्वियस जो फॉर्म्स होते हैं उनको अच्छे से एब्जॉर्ब कर सकते हैं उसके अंदर। और मेन ये जो छः आपको बेनिफिट्स या फिर एडवांटेजेस जो है वो याद रखने हैं ये SYNTHETIC BASES के, कि जिसको EMULSIFYING BASES भी कहा जाता है। तो मोस्ट I am P question यहाँ पे आप उसको उनके एग्जाम्पल्स याद रखें, उनके मेन कैरेक्टरिस्टिक्स और इनके एडवांटेज अच्छे से याद रखने हैं। तो नेक्स्ट जो लेक्चर रहेगा कि different method use for preparation of suppository, के प्रिपरेशन ऑफ suppository. अब हमने उसका बेसिक कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ लिया, उसके बेसिस के बारे में समझ लिया। तो अब बात आती है कि कौन से अलग-अलग तरीके हम यूज़ करेंगे ये suppository को बनाने के लिए। तो जैसे हम ये मोल्ड यूज़ करते हैं और इसमें अच्छे से इस टाइप के जो suppositories मोल्ड में से हमें मिलते कि जो हम फर्दर यूज़ करते हैं। इस तरह से भी ये प्रोसेस होती है कि जिसके अंदर ये मोल्ड के जो हॉल होते हैं उसके अंदर हम ये जो मटेरियल है उसको अच्छे से मिक्स करते हैं। तो ये पूरी प्रोसेस कैसे होती है वो डिटेल में हम समझेंगे पार्ट 6 वीडियो लेक्चर में डिटेल में अबाउट द suppositories. तो ज्वाइन करिए PHARMAROCKS के व्हाट्सएप ग्रुप, लेक्चर के जो P D, P P T and P D, uh, P D Fs भी आपको ऐप ऊपर मिल जाएंगे PHARMAROCKS के। ये है व्हाट्सएप हेल्पलाइन नंबर 9426180836। एक्सेस करिए study material, test series, video lecture PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। Good luck and all the best.